वर्ल्ड कप के लिए T20World Cup के लिए टीम इंडिया के Squad में इतने बड़े बड़े बदलाव हो सकते हैं कि जिस बदलाव की किसी ने आशा भी नहीं की होगी। बदलाव क्यों हो सकते हैं, क्या है इसके पीछे कारण, चलिए आप लोग को बताते हैं। T20World Cup में टी ट्वेंटी है तो T20World Cup के लिए Rohit शर्मा अभी से तैयारी कर रहे हैं। Rohit शर्मा ने साफ बीसीसीआई को कह दिया है कि T20World Cup के लिए मुझे पूरी पूर्ण रूप से तैयार होना है ताकि मैं अच्छे से T20World Cup भारत में ला सकूँ। और वहीं आईपीएल के बाद जो है वो T20World Cup का आयोजन होगा, T20World Cup खेला जाएगा। ऐसे में जो है T20World Cup के लिए टीम इंडिया के जो पंद्रह खिलाड़ी हैं वो कौन होंगे, क्योंकि टीम इंडिया के लिए जिन जिन यंगस्टर को मौका मिल रहा है वो काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं। एक तरफ रिंकू सिंह को मौका मिल रहा है तो वो ऑलराउंडर की भूमिका काफ़ी अच्छी निभा रहे हैं। साथ में ईशान किशन अच्छा टी ट्वेंटी क्रिकेट खेलते हैं, यशस्वी जायसवाल अच्छा टी ट्वेंटी क्रिकेट खेलते हैं, ऋतुराज गायकवाड़ अच्छा टी ट्वेंटी क्रिकेट खेलते हैं, जितेश शर्मा को भी मौका मिला तो जितेश शर्मा ने भी काफ़ी अच्छी बल्लेबाजी दिखाई, तिलक वर्मा ने भी काफ़ी अच्छी बल्लेबाजी दिखाई। और ये सारे जो यंगस्टर हैं वो काफ़ी फास्ट क्रिकेट खेलते हैं, बिल्कुल भी स्लो नहीं खेलते हैं, बहुत ही फास्ट खेलते हैं। ऐसे में जो है कि जो नए खिलाड़ी हैं, नए खिलाड़ी किन पुराने खिलाड़ी के जगह इन नए खिलाड़ी को शामिल किया जाएगा, क्योंकि रिंकू सिंह को तो शामिल किया, किया जाने का जो बात है वो पूरा फैल चुका है कि रिंकू सिंह को शामिल किया जा सकता है, क्योंकि रिंकू सिंह काफ़ी अच्छी तरीके से भूमिका निभा रहे हैं। और वहीं रिंकू सिंह के बाद ऋतुराज गायकवाड़ को मौका मिला तो एक ही सीरीज में रिंकू ऋतुराज गायकवाड़ जो है वो सातवें रैंकिंग पे आ गए बल्लेबाजी में, और सूर्य कुमार यादव जो है वो टॉप पे हैं तो वो भी अच्छे बल्लेबाजी करते हैं। ऐसे में जैसे कि वर्ल्ड कप हो रहा था तो उसमें से के एल राहुल को शामिल किया गया था और साथ में श्रेयस अय्यर को शामिल किया गया था और बहुत सारे जो सीनियर प्लेयर हैं जैसे Rohit शर्मा है, विराट Kohli है और काफ़ी सारे जो प्लेयर हैं उनको शामिल किया गया था, हार्दिक पांड्या को शामिल किया गया था, रविंद्र जडेजा को शामिल किया गया था। लेकिन T20World Cup में कौन वो पंद्रह खिलाड़ी होंगे, पंद्रह खिलाड़ी पे काफ़ी ज़्यादा चर्चा हो रही है क्योंकि पंद्रह Squad में पंद्रह खिलाड़ी होते हैं। तो रविंद्र जडेजा जो है वो अच्छी क्रिकेट खेलते हैं, लेकिन रविंद्र जडेजा, हार्दिक पांड्या, साथ में श्रेयस अय्यर, के एल राहुल, इन चारों के पद को भी खतरा हो सकता है। ये बहुत ही बड़ी खबर है कि इन चारों के पद को खतरा हो सकता है, क्योंकि रिंकू सिंह है वो काफ़ी अच्छे बल्लेबाजी कर रहे हैं, गेंदबाजी का मौका मिलता है तो उसको भी नहीं छोड़ते हैं, उसमें भी अच्छी भूमिका निभाते हैं। तो दूसरी तरफ यशस्वी जायसवाल काफ़ी अच्छा शुरुआत टीम इंडिया को दे रहे हैं। तो तीसरी तरफ अगर बात की जाए तो वहाँ ऋतुराज गायकवाड़ भी पीछे नहीं हट रहे हैं, ऋतुराज गायकवाड़ भी अच्छा कारनामा कर रहे हैं। और वहीं शुभमन गिल जो है वो भी टी ट्वेंटी क्रिकेट काफ़ी अच्छा खेलते हैं। तो ऐसे में किन किन जो सीनियर प्लेयर हैं उनको Squad से बाहर किया जाएगा और किन किन यंगस्टर को मौका दिया जाएगा, ये जल्द ही है जो Squad जो है वो अनाउंस कर दिया जाएगा, क्योंकि अभी, अभी जो है टीम इंडिया जो है और एक दौरा खेलेगी अफगानिस्तान का, उसके बाद जो है उसके बाद सीधे T20World Cup खेलेगी और बीच में आईपीएल होगा, आईपीएल के बाद सीधे T20World Cup होगा। यानी टीम इंडिया अब मुकाबले नहीं खेलेगी, अब सीधे जो मुकाबला है वो T20World Cup में खेलेगी। और ऐसे तो आईपीएल का जो होता है सीजन, आईपीएल का सीजन आ रहा है तो आईपीएल में तो टीम इंडिया, टीम इंडिया के प्लेयर आपको दिखेंगे, टीम इंडिया के बहुत सारे प्लेयर हैं और आईपीएल में आईपीएल से भी प्लेयरों को सेलेक्ट किया जाएगा, जो जो प्लेयर आईपीएल में अच्छा करेंगे उनको T20World Cup में डाला जाएगा, उस Squad में शामिल किया जाएगा। तो जरूर कमेंट करके बताएं कि आपके हिसाब से किन किन प्लेयरों को मौका देना चाहिए। फिर मिलते हैं दूसरे वीडियो को लेकर के, तब तक के लिए आप लोग अपना ख्याल रखें। जय हिंद, जय भारत।